हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजय sankhyan और आप देख रहे हैं Hpnotifications by sankhyan। दोस्तों, आज की इस वीडियो में स्पेशली पेंशनर के लिए लेके आया हूं, क्योंकि आ, आपको पता है कि जैसे ही हिमाचल प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों की सिक्स पे कमीशन के तहत रिवीजन हो गया है और उसी तरह आ, जो पेंशनर थे जो एक एक सोलह से पहले रिटायर हुए हैं या जो एक एक सोलह के बाद रिटायर हुए हैं, उनकी भी पेंशन रिवाइज़ करने के लिए आ, हिमाचल प्रदेश ने ऑप्शन मेमोरेंडम जारी कर दिया था। ये हुआ है 8 सितंबर 2022 को और इस मेमोरेंडम में क्लियरली इन्होंने बता दिया है कि डीडीओ जो है वो कंसर्न्ड एम्प्लॉयज़ का जो भी रिटायरी हैं, अगर एक एक सोलह से पहले हैं तो उनके लिए एक अलग फार्मूला था, एक एक सोलह के बाद हैं तो उनके लिए अलग फार्मूला था। आ, उनके रिवाइज पेंशन के जो है वो एजी ऑफिस में भिजवाने के लिए डायरेक्शन दी गई थी और मैक्सिमम डिपार्टमेंट ने जो रिटायरीज़ हैं या जो एक एक सोलह के बाद रिटायर हुए हैं उनके पेंशन के जो एजी ऑफिस में भेज दिए हैं और एजी ऑफिस ने रिवाइज पेंशन लगाना शुरू कर दिया है। बट जो एक क्वेरी जो मेन आ रही थी और उस पर हम लोग भी चाह रहे थे कि क्या करना है, तो देखिए मेन जो थी ऐसे सी एंड we कर्मचारी या जो जिनका ग्रेड पे बत्तीस सौ, छत्तीस सौ, अठतीस सौ या बतालीस सौ था, उनके लिए क्या हो रहा था कि जो ये जो कंकॉर्डेंस टेबल दे रखा है नोशनल पेंशन कैलकुलेट करने के लिए, तो इसमें इन्होंने क्या हो रहा था कि उनकी बेसिक पे यहाँ पे एक्सीड कर रही थी, मीन्स ज़्यादा हो रही थी और ये जो कंकॉर्डेंस टेबल है इसमें नहीं आ रही थी। तो उसको कैसे कैलकुलेट करना है उसके लिए मैं आज यहाँ पे आपको डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। देखिए ये है कंकॉर्डेंस टेबल। सबसे पहले आप ये देखिए कि आप एक एक सोलह से पहले रिटायरी हैं या एक एक सोलह के बाद। अगर एक एक सोलह के बाद रिटायरी हैं तो आपके लिए ये, ये कंकॉर्डेंस टेबल जो है ये इस पर कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके लिए जो पे रिवीजन के तीन एक बाईस के रूल हैं उसके तहत आपकी फिक्सेशन इन्होंने कर दी है और उसका 50% आपके लिए पेंशन हो जाएगी। बट ये जो कंकॉर्डेंस टेबल दिए थे ये थे 1986 से लेकर जो इकतीस बारह दो हज़ार पंद्रह तक रिटायर हुए हैं उनको नोशनल पेंशन कैलकुलेट करने के लिए और उनकी नोशनल पे कैलकुलेट करने के लिए ताकि उनको रिवाइज पेंशन मिल सके, तो इसके लिए ये कंकॉर्डेंस टेबल दिए थे। और ये दिया था जो आपकी पोस्ट है, जिस पोस्ट से आप रिटायर हुए हैं उस पोस्ट का ग्रेड पे के हिसाब से ये कंकॉर्डेंस टेबल जो है वो दिए गए हैं। और जो दूसरी बात ध्यान रखने वाली बात है कि आपकी एक जो फिक्सेशन है पेंशन की वो 2.57 यानी 2.57 का फैक्टर लगाते हुए ऑलरेडी ट्रेजरी डिपार्टमेंट ने कर दी है। बट इसके जो पैरा नंबर 9 है उसमें इन्होंने बोला है कि अगर किसी जो रिटायरी है उसको लग रहा है कि 2.57 से उनकी पेंशन फिर भी कम बन रही है, तो इन्होंने बोला था कि कंकॉर्डेंस टेबल में अपना जो भी आपका ग्रेड पे था, मान लीजिए आप बत्तीस सौ ग्रेड पे पे रिटायर हुए तो बत्तीस सौ या छत्तीस सौ पे हुए तो छत्तीस सौ, उस, उसमें अपनी बेसिक पे को देखिए और उसी हिसाब से आपकी जो एक नोशनल पे बन जाएगी इकतीस बारह पंद्रह को, और उसी के सामने ये जो राइट हैंड साइड का कॉलम है एक, उस पर जो है वो आपकी नोशनल पेंशन या नोशनल फैमिली पेंशन जो है वो इन्होंने रिवाइज करके यहाँ पे दे रखी है। तो ये ये देखिए मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। जैसे मान लीजिए मैं एग्जांपल ले रहा हूँ सी एंड बी का, उनका मान लीजिए ग्रेड पे था अठतीस सौ at the time of retirement, तो उनके लिए जो टेबल लगने वाला है वो है ट्वेल्व। ये देखिए ये है कंकॉर्डेंस टेबल नंबर ट्वेल्व। अब इस ट्वेल्व में हम क्या करेंगे, मान लीजिए किसी जो इकतीस बारह पंद्रह से पहले रिटायर हुए हैं उनकी मान लीजिए बेसिक पे थी, बेसिक पे का मीन्स पे इन पे बैंड और ग्रेड पे को मिला के वो बन रही थी बाईस हज़ार चार सौ पचास। तो हम क्या करेंगे, बाईस चार सौ पचास ये है देखो बाईस चार सौ पचास, और इसको हम यहाँ पे आ, देखेंगे बिल्कुल राइट हैंड साइड पे, और यहाँ जो बन रहा है वो बन रहा है अट्ठावन चार सौ, मीन्स इकतीस बारह पंद्रह को इनकी नोशनल पे ये बन जाएगी। और इसके जो नेक्स्ट फिगर है वो है पेंशन, रिवाइज पेंशन, तो ये बन जाएगी रिवाइज पेंशन। बट जो मेन दिक्कत आ रही थी कि ये जो सी एन बी हैं या जिनका ग्रेड पे बत्तीस सौ, अठतीस सौ, छत्तीस सौ ये वाले जो थे, ये ऑलरेडी इस कंकॉर्डेंस टेबल से ज़्यादा बेसिक पे ले रहे थे। मान लीजिए जैसे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, यहाँ पे जो बेसिक पे है त्रेई छः सौ से ज़्यादा नहीं है या त्रेई नौ सौ तीस से ज़्यादा नहीं है। मान लीजिए किसी जो रिटायरी हैं इकतीस बारह पंद्रह से पहले रिटायर हुए हैं, उनकी बेसिक पे मान लीजिए सताईस हज़ार पाँच सौ है, तो वो इस टेबल में नहीं है और हम लोग उसकी रिवाइज पेंशन के केसेस नहीं भेज रहे थे। बट अब ये क्लियर हो गया है कि अगर आपकी नहीं इस कंकॉर्डेंस टेबल में नहीं भी है तब भी हम क्या करेंगे, 2.59 का फैक्टर लगाते हुए आपकी नोशनल पे कैलकुलेट करेंगे इकतीस बारह पंद्रह तक और उसको 50% कर देंगे और वो बन जाएगी आपकी रिवाइज पेंशन। तो अगर आपके केस अभी भी इस वजह से लटके थे तो अपने कंसर्न डीडीओ को आप रिक्वेस्ट करके अपने जो एक रिवाइज कैलकुलेशन करा के एजी को अपना केस जल्दी जल्दी भिजवाना शुरू करें, क्योंकि एजी की तरफ से आपकी रिवाइज पेंशन की मैक्सिमम इन्होंने कैलकुलेशन कर दी है और रिवाइज पेंशन आपको बहुत जल्दी मिलने वाली है। तो इसी तरह की अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं और नए नए इस पर जुड़े हैं तो मेरा चैनल का नाम है H P notification by sankhyan। Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि एम्प्लॉयज़ और रिटायरीज से रिलेटेड ढेरों वीडियो आपको इसी चैनल पे मिलने वाली हैं। अगर नए नए जुड़े हैं तो लाइक करने के साथ साथ जो शेयर करें ताकि उनका भी नॉलेज बढ़ सके। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए keep watching H P notifications by sankhyan। जय हिंद, जय हिमाचल।